Hello, welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Zoology का नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी, ठीक है। Zoology long answer type question है, ठीक है। Bsc आपका 2nd semester हो जाएगा यहाँ पर। अब से पहले हमने एक से लेकर नाइनटीन क्वेश्चन तक लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की, ठीक है, जो कि आपसे पूछ रहा है कि स्तनधारियों में, ठीक है, मैमल्स में, किसमें, मैमल्स में की थायराइड ग्रंथि की रचना बताइए तथा उससे निकलने वाले हार्मोन का वर्णन कीजिए, ठीक है। जो आपकी स्तनधारियों में थायराइड ग्रंथि होती है, ठीक है, जो आपके गले में पाई जाती है, इसकी क्या करनी है, ग्रंथि की आपको रचना बतानी है, ठीक है, किस किस, किस तरह से ये बनी हुई होती है, आकार क्या होता है इसका, शेप साइज क्या होता है, और कह रहा है इससे निकलने वाले हार्मोन्स का वर्णन कीजिए, कौन-कौन से हार्मोन निकलते हैं वो आपको सभी बताना है, ठीक है, डिटेल में, ठीक है। कह रहा है describe the structure of mammalian thyroid gland and give an account of various hormones studies by you, ठीक है, जैसा कि आपने पढ़ रखा है इस हिसाब से आपको बताना है, ठीक है। तो अगर हम बात करें थायराइड ग्रंथि की, ठीक है, किसकी, थायराइड ग्रंथि की, तो ये जो है स्तनधारियों में या मैमल्स में आपके गर्दन में, ठीक है, कहाँ, आपके गर्दन में श्वास नली के नीचे, कहाँ पाई जाती है भाई, श्वास नली के ऊपर और आपके स्वर यंत्र के नीचे, ठीक है, कहाँ, श्वास नली के ऊपर और स्वर यंत्र के नीचे, ठीक है, कहाँ, श्वास नली के ऊपर और आपका स्वर यंत्र के नीचे, ठीक है। तो ये जो बीच में आपकी पाई जाती है वो आपकी क्या होती है, थायराइड ग्लैंड्स होती है, ठीक है। अब इससे कुछ आपके हार्मोन्स भी निकलते हैं जिसे हम थायराइड हार्मोन कहते हैं, ठीक है, जो T three T four hormones का सिक्रेशन करती है, ठीक है, टी थ्री और टी फोर हार्मोन्स जो है ये उत्सर्जित करती है, ठीक। और अगर, अ, इसके लक्षण की अगर हम बात करें तो आपको जैसे बेचैनी, घबराहट, ठीक है, अ, सही पूरी नींद न लेना, तो इस तरह के कुछ लक्षण होते हैं अगर आपको थायराइड नाम का अगर विकार हो जाता है या डिजीज़ हो जाता है तो, ठीक है। और ये आपके पूरे शरीर का, ठीक है, पूरे बॉडी का जो है, जो है टेम्परेचर को रेगुलेट करता है या नि-, नियंत्रित करता है, ठीक है। और जितनी भी मो-, मेटाबॉलिज्म आपकी एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है, या, अ, मेटाबॉलिज्म क्रियाएं, उनमें भी क्या करता है, उनको भी ये नियंत्रित करता है, ठीक है। तो थायराइड ग्रंथि की अगर हम बारे में बात करें, ठीक है, किसके, थायराइड ग्लैंड्स या थायराइड ग्रंथि के बारे में अगर हम बात करें तो यह एक एंडोक्राइन ग्लैंड है। क्या है आपकी एंडोक्राइन? एंडोक्राइन मतलब अंतःस्रावी ग्रंथियां, ठीक है। क्या होती हैं? अंतःस्रावी ग्रंथियां, या कह सकते हैं कि वे ग्रंथियां जो जिनसे जो हार्मोन्स निकलते हैं वो सीधे आपके ब्लड में प्रवाहित कर दिए जाते हैं या ब्लड में छोड़ दिए जाते हैं डायरेक्ट, ठीक है। तो उन्हें कहते हैं अंतःस्रावी ग्रंथि। कह रहा है जो गले में ट्रैकिया के ऊपर, किसके ऊपर अभी हमने देखा था, अभी हमने बताया था कि ट्रैकिया यानी कि श्वास नली के ऊपर कहाँ पाया जाता है? श्वास नली के ऊपर बाइलोब्ड द्विखंडी रचना के रूप में पाई जाती है। किसके रूप में पाई जाती है? द्विखंडी रचना के रूप में पाई जाती है, ठीक है। जिसमें कितने लोब रहते हैं आपके? दो लोब रहते हैं। यह एक बटरफ्लाई शेप्ड ग्लैंड है, मतलब इसका जो साइज होता है वो कैसा होता है? बटरफ्लाई के आकार का होता है, ठीक है। जैसे कि आपकी तितली होती है इस तरह से, ठीक। तो इस तरह से इसका क्या होता है? आकार होता है। दोनों खंडों के बीच के भाग को क्या कहते हैं? इस्थमस कहते हैं। क्या कहते हैं? इस्थ इस्थमस। इन दोनों खंडों के बीच का जो आपका भाग होता है उसे इस्थमस कहते हैं। थायराइड ग्लैंड्स आयोडीन यूज करके T three and T four बनाती है, ठीक है। क्या बनाती है? टी थ्री और टी फोर जो है हार्मोन्स का निर्माण करती है, ठीक है। अभी आगे देखेंगे टी थ्री और टी फोर जो आपका टेट्रा ट्राई और टेट्रा हार्मोन्स है, इनको पढ़ेंगे। साइज, ठीक है, प्रत्येक लोब का आकार कितना होता है अभी? Five into two into two centimetre, ठीक है। यानी कि फाइव सेंटीमीटर आपका लॉन्ग और दो सेंटीमीटर आपका क्या होगा? चौड़ा होगा और दो सेंटीमीटर की मोटाई होगी, ठीक है। तो इस तरह से इसका आकार हो जाएगा प्रत्येक लोब का, ठीक है। ये जो आपका लोब है इसकी कह रहा वजन कितना होगा? 20 से 25 ग्राम। वेट आपका कितना हो सकता है इसका? 20 से 25 ग्राम जो है इसका वेट हो सकता है। हिस्टोलॉजी की अगर हम बात करें, ठीक है, ऊतकीय रचना की अगर हम बात करें, ठीक है, थायराइड ग्लैंड्स की, तो क्या हो जाएगा? यह ग्लैंड बहुत अधिक वेस्कुलराइज्ड होती है। कैसी होती है? वेस्कुलराइज्ड या संवहनी होती है, ठीक है। इसमें बहुत सारे टिश्यूज या ऊतक लगे रहते हैं तथा आपका फोलिकल अथवा बेसिलस, ठीक है, फोलिकल अथवा बेसिलस की बनी होती है, ठीक है। किसकी बनी होती है आपकी? फोलिकल या बेसिलस की बनी होती है, ठीक है। फोलिकल की अगर हम बात करें तो ये इसमें क्या लगे रहते हैं? कूप, ठीक है, या आपकी ये किसकी बनी होती है? पुटिकाओं की बनी होती है। किसकी? पुटिकाओं की, ठीक है। तो याद रहेगा ना, ये वेस्कुलराइज्ड होती है तथा फोलिकल्स मतलब कूप और आपकी बेस, बेसिल्स, ठीक है, किसकी बनी होती है? पुटिकाओं की बनी होती है। फोलिकल्स जो कि आपके क्या थे? कूप, चौकोर कोशिकाओं के बने होते हैं। जो आपके फोलिकल्स होते हैं या आपके जो कूप होते हैं, कूप होते हैं वो कैसे होते हैं आपके? क्यूबाइडल, ठीक है, कैसे होते हैं? क्यूबाइडल सेल्स होते हैं, ठीक है। यानी कि जो कोशिकाएं होती है वो उनकी कैसी होती है? चौकोर कोशिकाएं होती है, ठीक है। कैसी होती हैं कोशिकाएं इनकी? चौकोर होती हैं या क्यूबाइडल होती है, ठीक है। किसकी? फोलिकल्स की।
नेक्स्ट कहना तथा ग्रेन्युलर होते हैं। कैसे होते हैं? ग्रेन्युलर, आपके दानेदार होते हैं, ठीक है। छोटी छोटी संरचना इनमें जो है पाई जाती है, जो दानों के समान होती है, बीजों के समान होती है। इनके चारों तरफ बेसमेंटल मेम्ब्रेन क्या होता है? एक बेसमेंटल मेम्ब्रेन होता है इनके चारों तरफ, ठीक है। किसके? फोलिकल्स की अगर हम बात करें तो, ठीक है, बेसमेंटल मेम्ब्रेन जिसे तहखाना झिल्ली के नाम से भी जानते हैं। क्या कहते हैं? तहखाना झिल्ली, ठीक है, यानी कि बेसमेंट जो नीचे झिल्ली लगी रहती है, ठीक है, उसको कहते हैं तहखाना झिल्ली। और ये क्या करती है? त्वचा की बाहरी और मध्य परत को जोड़ने का काम करती है, ठीक है। क्या करती है? ये जो आपकी तहखाना झिल्ली है ये त्वचा की बाह्य परत और मध्य परत, ठीक है, बाह्य परत और मध्य परत को जोड़ने का काम करती है, यानी कि दोनों परतों को जोड़ के रखती है, ठीक है। कौन? आपकी तहखाना झिल्ली या क्या है आपका बेसमेंट मेम्ब्रेन, ठीक है। कह रहे हैं इन फोलिकल्स में आपका क्या होता है? थायरोग्लोबुलिन प्रोटीन भरा रहता है। जो आपके फोलिकल्स होते हैं या आपके जो कूप होते हैं, ठीक है, जो चौकोर होते हैं, इनमें आपका क्या भरा रहता है? इनमें आपका थायरोग्लोबुलिन प्रोटीन भरा रहता है, ठीक है, जिन्हें स्टोर्ड थायराइड हार्मोन कहा जाता है। जो आपका थायरोग्लोबुलिन प्रोटीन होता है इन्हें क्या कहते हैं? स्टोर्ड या संचित थायराइड हार्मोन कहा जाता है, ठीक है। कह रहा थायराइड फोलिकल्स आपका थायराइड ग्लैंड की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है। क्या है? जो आपके थायराइड फोलिकल्स होते हैं जिन्हें जिन्हें क्या कहते हैं? थायरोग्लोबुलिन प्रोटीन कहते हैं, ठीक है। ये आपके क्या होते हैं? थायराइड फोलिकल यानी कि थायराइड कूपों के क्या होते हैं? थायराइड कूप क्या होते हैं? ये थायराइड ग्लैंड्स जो आपकी थायराइड ग्रंथि है उनकी स्ट्रक्चरल यानी कि संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है। क्या है? संरचनात्मक, संरचनात्मक और आपकी क्या है? कार्यात्मक इकाई है, ठीक है। क्या है? कार्यात्मक इकाई है, ठीक है, ठीक है। क्या आपके थायराइड फॉलिकल्स, ठीक है, थायराइड फॉलिकल्स क्या है? थायराइड ग्लैंड्स के स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है, ठीक है, कार्यात्मक और संरचनात्मक इकाई। इनमें दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। कौन कौन सी वो कोशिकाएं हैं जो इनमें पाई जाती हैं आपकी, ठीक है। तो नंबर एक अगर हम बात करें, पहला क्या है आपका? प्रिंसिपल सेल, ठीक है। क्या है आपका? प्रिंसिपल सेल या मुख्य कोशिका की अगर हम बात करें तो वो क्या होती है? प्रिंसिपल सेल, प्रिंसिपल सेल ये बड़े तथा संख्या में अधिक होते हैं। कैसे होते हैं? ये बड़े होते हैं और संख्या में भी कैसे होते हैं? अधिक होते हैं, यानी कि ज़्यादा संख्या में पाए जाते हैं और इनकी आकार और आकृति, आकार कैसा होता है? बड़ा होता है, ठीक है, बड़े और अधिक संख्या में। इनका मुख्य कार्य क्या होता है? इनका मुख्य कार्य क्या होता है? थायरॉक्सिन को बनाना, ठीक है। किसको बनाना? तो थायरॉक्सिन को बनाना किसका कार्य होता है? जो आपका प्रिंसिपल प्रिंसिपल सेल है, ठीक है। ये आपके बड़े और संख्या में अधिक होते हैं। काम क्या करते हैं? थायरॉक्सिन को बनाना, ठीक है। किसको? थायरॉक्सिन का फॉर्मेशन करते हैं ये, ठीक है, प्रिंसिपल सेल्स। तो ये आपका है थायराइड का स्ट्रक्चर है, ठीक है। थायराइड जो ग्रंथि है आपकी, ये दे रखा है। Human thyroid gland seen from front, कब? जब उसको सामने से देखा जाएगा, ठीक है। कब, किधर से देखा जाएगा? सामने से देखा जाएगा। ये क्या है आपका डोर्सल व्यू और ये क्या है आपका वेंट्रल व्यू। डोर्सल व्यू मतलब जब इसको नीचे से देखा गया, किधर से? जब थायराइड ग्लैंड्स को नीचे से देखा गया, ठीक है। मान लो ये क्या आपकी थायराइड ग्लैंड्स, इसको अगर हमने नीचे से देखा तो हमें कुछ इस तरह से दिखाई देगी ये, ठीक है, नीचे से देखने पर। और ये क्या आपका वेंट्रल व्यू, ठीक है, ऊपर से देखने पर। इसको जब ऊपर से देखा गया, ऊपर से झांक के देखा गया तो हमें कुछ इस तरह की संरचना दिखाई देती है, ठीक है, किसकी? थायराइड ग्लैंड्स की, ठीक है। ये जो संरचना है ये कब है? जब हमने उसको ऊपर से देखा है, ठीक है। तो ये जो संरचना होती है, ऐसी संरचना होने के कारण ही इसे कैसे कहते हैं, ये बटरफ्लाई स्ट्रक्चर होता है। कैसा होता है? बटरफ्लाई के समान जो है इसका स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो इसमें ये जो आपका पाया जाता है इसे क्या कहते हैं? फेरिंग्स कहते हैं। क्या कहते हैं? फेरिंग्स कहते हैं या स्वतंत्र कहते हैं। बाकी आपका क्या है? ये थायराइड ग्लैंड्स, ये जो आपका भाग है, ठीक है, ये जो आपका भाग है साइड वाला, ये भाग क्या है आपका? थायराइड ग्लैंड है, ठीक है। ये वाले भाग, ये दोनों भाग क्या है आपके? थायराइड ग्लैंड्स हैं, ठीक। बाकी आपका जो बीच में इस तरह की संरचना है, ये क्या है आपका? ऊसोफेगस है। क्या है आपका? ऊसोफेगस है, ठीक है, श्वास नली। नेक्स्ट इधर अगर हम बात करें तो इधर क्या है आपका? लैरिंग्स। ये क्या होता है आपका? ये आपका क्या है? लैरिंग्स है। बाकी ये आपकी क्या हो जाएंगी? ये आपकी फिर से वही हो जाएंगी, ठीक है, थायराइड ग्लैंड्स, ठीक है। तो ये वाला भाग और इधर वाला भाग, ये क्या कहलाते हैं आपके? थायराइड ग्लैंड्स कहलाते हैं। बाकी ये जो आपकी संरचनाएं होती हैं इस तरह की, इन्हें क्या कहते हैं? ये आपकी क्या कहलाती हैं? ये आपकी कहलाती हैं ट्रैकिया। क्या कहलाती हैं? ट्रैकिया, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो जाएगा आपका, ये संरचना हो जाएगी आपकी थायराइड ग्लैंड्स की, ठीक है। ऊपर से देखा तब क्या दिखाई दिया और नीचे से देखा तब क्या दिखाई दिया, ठीक है। तो human thyroid glands seen from front, जब सामने से देखा गया दोनों को, ठीक है। ये क्या था आपका डोर्सल व्यू और वो क्या है आपका वेंट्रल व्यू, ठीक। सेकंड आपका क्या हो जाएगा? बी। बी आपका है पैराफोलिकुलर। क्या है? पैराफोलिकुलर कोशिकाएं। तो ये क्या होती हैं? पैराफोलिकुलर सेल्स। ये संख्या में कम होती हैं, ठीक है। क्या होता है? संख्या इनकी कम होगी और क्या है? हार्मोन कैल्सी कैल्सीटोनिन बनाते हैं। क्या बनाते हैं? ये कैल्सीटोनिन नाम का हार्मोन बनाते हैं, ठीक है। संख्या कम होती है और कैल्सीटोनिन नाम का हार्मोन बनाते हैं।
कैल्सीटोनिन कैल्शियम एंड फास्फेट को क्या करता है? स्केलेटल एंड अदर टिश्यूज में डिपॉजिट करने में हेल्प करता है। अब जो आपका कैल्सीटोनिन है ये क्या करता है? कैल्शियम और फास्फेट को, किसको भाई? कैल्शियम और फास्फेट को कहाँ ले जाता है? स्केलेटल यानी कि आपके कंकाल तंत्र में, हड्डियों में, ठीक है, और अदर टिश्यूज में डिपॉजिट करता है या पहुंचाता है, ठीक है। इसमें क्या करता है? मदद करता है। और क्या करता है ये? हाइपोकैल्सीमिया बनाता है। क्या करता है? हाइपोकैल्सीमिया करता है, यानी कि कैल्शियम की कमी करता है। क्या करता है? कमी, ठीक है, किसकी? कैल्शियम की, कैल्शियम की कमी करता है, ठीक है, इसी को कहते हैं हाइपोकैल्सीमिया, ठीक। तो ये क्या करता है अभी? कैल्शियम और फास्फेट को स्केलेटल और अदर टिश्यूज में डिपॉजिट करता है या पहुंचाता है, तब क्या होगा भी? कैल्शियम की कमी हो जाएगी और ये क्या करता है? हाइपोकैल्शियम, हाइपोकैल्सीमिया को उत्पन्न करता है या हाइपोकैल्सीमिया बनाता है, ठीक है। तो ये आपका कुछ यहाँ पर दे रखा है histological feature of the thyroid glands, ठीक है। तो थायराइड ग्लैंड्स के कुछ फीचर हैं यहाँ पर। तो इस तरह से आपकी थायराइड ग्लैंड्स जो है बनी होती है, जो अभी हमने पढ़ा था क्यूबाइड स्ट्रक्चर था आपका फोलिकल्स का, ठीक है, क्यूबाइड, ठीक है, जो कि आपका कैसा था? चौकोर था, ठीक है। तो ये क्या होते हैं आपके? फोलिकल्स होते हैं। क्या होते हैं आपके? फोलिकल्स होते हैं, ठीक है, जिनमें आपका प्रोटीन भरा रहता है। क्या भरा रहता है? प्रोटीन भरा रहता है, ठीक है, इस तरह से। इसकी अगर हम बात करें इस संरचना की, तो ये वाली जो फोलिकल्स की लेयर होती है, बाहरी लेयर, इसे क्या कहते हैं? क्यूबाइडल एपिथेलियम, ठीक है, क्यूबाइडल एपिथेलियम, ठीक है, घन के आकार की ये बाहरी कोशिका भित्ति है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगी? क्यूबाइडियल, यानी कि क्यूब के आकार की है, ठीक है, किसके आकार की? क्यूब के आकार की, और क्या है? एपिथेलियम है। और इन दोनों के बीच को जोड़ने वाले स्थान को क्या कहते हैं? कनेक्टिव टिश्यू। क्या कहते हैं? कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है। ये दोनों कोशिकाओं को जोड़ रहा है तो ये क्या कहलाएगा आपका? कनेक्टिव टिश्यू कहलाएगा, ठीक। और ये जो आपका इस तरह से dot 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 structure दिखाई दे रहा है, इसे कहते हैं कोलाइड। क्या कहते हैं? कोलाइड, यानी कि जो आपके कण होते हैं वो पूरे विलयन में प्रक्षेपित रहते हैं, ठीक है, पूरे माध्यम में प्रक्षेपित रहते हैं, पूरी तरह से घुलते नहीं है, ठीक है। तो वो कहलाता है आपका कोलाइड कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है आपका? कोलाइड कहलाता है। तो इस तरह से ये जो है आपका हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर जो है फीचर आपका हो जाएगा आपका थायराइड ग्लैंड्स का। अब हम बात करते हैं हार्मोन्स ऑफ थायराइड, ठीक है, यानी कि थायराइड्स के कुछ हार्मोन्स जिनके बारे में हम जानेंगे। यह तीन हार्मोन सिक्रेट करता है। कितने? तीन प्रकार के जो हार्मोन्स का स्रावित करता है। कौन? आपका थायराइड ग्लैंड्स, ठीक है। कह रहा है जिसमें दो का स्ट्रक्चर तथा कार्य एक सा होता है। तीन तरह के हार्मोन्स का स्रावण करता है या तीन तरह के हार्मोन जो है ये सिक्रेट करता है। तो इनमें से दो हार्मोन्स ऐसे होते हैं जिनका कार्य और जिनका स्ट्रक्चर यानी कि संरचना और कार्य दोनों कैसे होते हैं, सेम होते हैं, ठीक है। संरचना और कार्य दोनों के कैसे होते हैं, सेम होते हैं, ठीक। तो पहला आपका क्या हो जाएगा, ट्राई आइडियोथायरोमिन, ठीक है, ट्राई आइडियोथायरोमिन जिसे टी थ्री कहते हैं। क्या कहते हैं, टी थ्री, ट्राई आइडियोथायरोमिन या टी थ्री। यह आपका होता है टेट्रा आइडियोथायरोमिन, ठीक है, इसको कहते हैं टी फोर। क्या कहते हैं, टी फोर, ठीक है। तो ये टी थ्री या टी फोर कह रहा है ये दोनों प्रिंसिपल सेल्स द्वारा निर्मित किए जाते हैं, जो अभी हमने ऊपर पढ़ा था प्रिंसिपल सेल्स। तो इन जो प्रिंसिपल सेल है वो क्या करती है आपकी टी थ्री और टी फोर हार्मोन्स का सिक्रेशन करती है या इनको बनाती है, ठीक है। कौन सी प्रिंसिपल सेल। तथा आपका क्या होता है, थायरोग्लोबिन के रूप में भरे रहते हैं। किसके रूप में, थायरोग्लोबिन के रूप में भरे रहते हैं, जो हमने ऊपर देखा था थायरोग्लोबिन प्रोटीन, ठीक है। क्या था आपका, थायरोग्लोबिन प्रोटीन था, ठीक है, जो कि आपका किसमें किसमें भरा था आपका, जो आपके फोलिकल्स थे, ठीक है। क्या था आपका, फोलिकल्स, ठीक है, फोलिकल्स जो कि आपके क्यूबेड स्ट्रक्चर थे उनमें ये भरा रहता है, ठीक है। आयोडीन की भूमिका, अब जो आपका आयोडीन है, ठीक है, जो हम आयोडीन नमक में लेते हैं उसकी क्या भूमिका है या उसका क्या रोल है, ठीक है। रोल ऑफ आयोडीन किस तरह से हो जाएगा, रक्त द्वारा लाया गया आयोडीन, ठीक है, जो हम आयोडीन खाते हैं, आयोडीन लेते हैं, ठीक है, अपने भोजन में, तो वो क्या होता है, रक्त द्वारा लाया गया आयोडीन का एक एंजाइम क्या होता है, पेरोक्सीडेज, ठीक है। क्या होता है, लाए गए आयोडीन का एक एंजाइम होता है आपका, कौन सा होता है, पेरोक्सीडेज, ठीक है। क्या होता है, पेरोक्सीडेज द्वारा क्या हो जाता है इसका, हाइड्रोजन पेरोक्साइड से क्रिया करके, किससे क्रिया करेगा आपका आयोडीन, हाइड्रोजन पेरोक्साइड से क्रिया करेगा, किसकी उपस्थिति में, in the presence of peroxidase enzyme, ठीक है। तो क्या बनेगा, क्रिया करके एक्टिव आयोडीन बन जाता है। क्या बन जाएगा, अब ये क्रिया कर लेगा हाइड्रोजन पेरोक्साइड से, ठीक है, इन द प्रेजेंस ऑफ क्या हो जाएगा आपका पेरोक्सीडेज, ये क्या है आपका एंजाइम। फिर क्या बना लेगा, जो आयोडीन होगा वो कैसा हो जाएगा आपका, अब एक्टिव हो जाएगा, ठीक है, या सक्रिय हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा आपका हाइड्रोजन पेरोक्साइड, ठीक है, क्या हो जाएगा हाइड्रोजन पेरोक्साइड। ये आपका क्या है, आयोडीन है, ठीक है, आयोडीन। ये क्या है आपका हाइड्रोजन है, ठीक है। तो ये आपका आयोडीन पेरोक्सीडेज की उपस्थिति में क्या करेगा, एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका, एक्टिव हो जाएगा। तो क्या बन जाएगा आपका, टू आई बन जाएगा और टू एच टू ओ, ठीक है, दो मॉलिक्यूल आपके वाटर के बन जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्या बना है, टू आई, कितने आई बन गए हैं आपके, दो आई बन गए हैं, यानी कि आयोडीन अब ये कैसा हो गया आपका, एक्टिव हो गया। क्या हो गया आपका आयोडीन, एक्टिव हो गया। यहाँ पर आपके दो हाइड्रोजन ये है, दो हाइड्रोजन ये है, ठीक है, चार हाइड्रोजन हो गए, दो ऑक्सीजन, तो अब बन जाएगा क्या आपका यहाँ से टू एच टू ओ, यानी कि दो मॉलिक्यूल ऑफ वाटर बन जाएंगे, ठीक है, टू एच टू O two, ठीक है। तो दो मॉलिक्यूल ऑफ वाटर, यहाँ पर ये बाद में जो दो लिखा हुआ है ये नहीं होगा, ठीक है। इस तरह से जो है आपका बन जाएगा टू मॉलिक्यूल ऑफ वाटर। और क्या हो जाएगा, जो आपका आयोडीन था वो पूरी तरह से अब कैसा हो जाएगा, आपका एक्टिव हो जाएगा। इसी के साथ साथ और क्या होता है आपका T S H, T H S from pituitary glands के द्वारा रासायनिक क्रिया तीव्र करके, क्या करके, रासायनिक क्रिया को ये तीव्र करता है। कौन आपका टी एस एच तथा टी फोर हार्मोन का निर्माण करता है, ठीक है। अब क्या होता है, टी थ्री और टी फोर हार्मोन्स का निर्माण होगा, ठीक है। ये जो आपका एक्टिव आयोडीन बना है, अब क्या होगा इसके साथ साथ जो आपका टी एस एच है, क्या है आपका टी एस एच, ठीक है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन जिसे कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, thyroid stimulating, thyroid stimulating hormone जिसे कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, T S H, thyroid stimulating hormone जिसे कहते हैं, जो कि आपका कहाँ से मिलता है, पिट्यूटरी ग्लैंड से मिलता है, ठीक है, के द्वारा इससे रासायनिक क्रिया करके रासायनिक क्रिया तीव्र कर देता है और क्या बना लेता है आपका टी थ्री और टी फोर हार्मोन्स का निर्माण कर लेता है, ठीक है। एक्टिविटी की अगर हम बात करें तो कह रहा है इसके कम बनने से, किसके कम बनने से, जब आपका आयोडीन कम होता है, ठीक है, तब क्या होता है, टी थ्री और टी फोर की मात्रा जो है कम होती है, तो हम किसकी बात करते हैं, ठीक है। तो आयोडीन के कम बनने से कह रहा है बच्चों में क्रेटिनिज्म नाम की बीमारी हो जाती है। बच्चों में क्या हो जाता है, क्रेटिनिज्म नाम की क्या हो जाती है, एक बीमारी हो जाती है, ठीक है, जिसे बौनापन कहते हैं। क्या कहते हैं, क्रेटिनिज्म, ठीक है, बौनापन नाम की आपकी जो है एक बीमारी हो जाती है, ठीक है। तो बच्चों में क्या हो जाता है भाई, क्रेटिनिज्म या बौनेपन की बीमारी हो जाती है। कब, जब आपकी आयोडीन की मात्रा कम बनती है। तथा बड़ों में क्या हो जाता है, गिल्स डिजीज, जिसे मिक्सोडियम मिक्सोडीमा कहते हैं, ठीक है। बड़े लोगों में क्या हो जाता है, गिल्स डिजीज हो जाता है, जिसे क्या कहते हैं, मिक्सोडीमा, ठीक है। थायराइड हार्मोन्स की कमी से, किससे, थायराइड हार्मोन्स की कमी से, ठीक है, क्या हो जाता है आपका, मिक्सोडीमा हो जाता है, ठीक है। थर्ड सेकंड अगर कह रहा है अधिक बनने से, जब ये अधिक बनने लगता है तो क्या हो जाता है, ग्वाइट्री, ठीक है, जिसे घेंघा रोग कहते हैं, ग्वाइट्री या ग्रेव्स डिजीज नाम की बीमारी जिसे घेंघा रोग कहते हैं हो जाती है। इसकी अधिक मात्रा में क्या हो जाता है आपका, घेंघा रोग हो जाता है। यह घातक है, कैसा है, घातक है। ग्वाइटर क्या करता है, इम्यून सिस्टम का डिसऑर्डर है। किसका डिसऑर्डर है, इम्यून सिस्टम का। आपका प्रतिरक्षा जो तंत्र होता है उसका क्या है, डिसऑर्डर है। क्या है, डिसऑर्डर, मतलब इसमें कुछ गड़बड़ी हो जाती है। क्या हो जाता है, गड़बड़ी हो जाती है, ठीक है। तो वो क्या कहलाते हैं आपके, डिसऑर्डर कहलाते हैं, ठीक है।
कैल्सीटोनिन की अगर हम बात करें, ठीक है, नेक्स्ट आपका क्या है, कैल्सीटोनिन, ठीक है। कैल्सीटोनिन की अगर हम यहाँ पर बात करें तो यह आपका फॉलिकुल, फॉलिकुलर सेल्स द्वारा बनाया जाता है। जो आपकी फॉलिकुलर सेल्स होती है या कूपिक कोशिकाएं होती हैं, उनके द्वारा जो है आपका कैल्सीटोनिन बनाया जाता है। तथा इसका मुख्य कार्य, और कार्य क्या होता है आपके कैल्सीटोनिन का, शरीर में कैल्शियम की मात्रा को नियंत्रित करना। क्या करना, शरीर में कैल्शियम की मात्रा को नियंत्रित करना, ठीक है। या इसके कम बनने से आपका क्या हो जाता है, ओस्टियोपोरोसिस नाम की बीमारी हो जाती है। क्या हो जाता है, ओस्टियोपोरोसिस नाम की बीमारी हो जाती है, ठीक है। यानी कि ये क्या होता है, आपके बोन्स में डेंस, बोन्स की जो डेंसिटी है वो कम हो जाती है, ठीक है। बोन्स की डेंसिटी या घनत्व, ठीक है, कम हो जाती है। क्या हो जाता है, बोन्स की डेंसिटी जो है कम हो जाता है और आपकी हड्डियां कमजोर हो जाती है और ईजिली आपकी हड्डियां जो है टूट सकती है या फ्रैक्चर उनमें हो जाता है, ठीक है। तो अगर आपके कैल्शियम की मात्रा कम होगी तो क्या हो जाएगा, आपका ओस्टियोपोरोसिस हो जाएगा, जिसे क्या कहते हैं, बोन्स की डेंसिटी कम हो जाती है या उनका घनत्व जो है कम हो जाता है और हड्डियां आपकी वीक हो जाती हैं, कमजोर हो जाती हैं, ठीक। यह पैराथायराइड हार्मोन के फंक्शन का अपोजिशन करता है। भी जो आपका पैरा, पैराथायराइड हार्मोन्स होता है इसके कार्य का विरोध करता है। क्या करता है, पैराथायराइड हार्मोन के कार्य का विरोध करता है। कौन आपका, कैल्सिनेशन, ठीक है। इसके बाद कह रहा है जो कैल्सिनेशन, ठीक है, कैल्सिनेशन ओस्टियोक्लास्ट की एक्टिविटी को इनहिबिट करता है। जो आपका ओस्टियोक्लास्ट है, ठीक है, यानी कि ओस्टियोक्लास्ट, ठीक है, अस्थि शोषक जिसे कहते हैं, क्या कहते हैं, अस्थि शोषक, ठीक है। तो क्या करता है, जो आपके कैल्सिनेशन है वो अस्थि शोषक की एक्टिविटीज को इनहिबिट करता है या कम करता है या रोक देता है, रोकता है, ठीक है। क्या करता है, अस्थि शोषक की क्रिया को रोकता है। कौन आपका, कैल्सीटोनिन, ठीक है, क्या, कैल्सीटोनिन, ठीक है, अस्थि शोधक, शोषक की क्रिया को रोकता है। जब आपका ओस्टियोक्लास्ट बोन टिश्यू को ब्रेक करती है, जो आपका ओस्टियोक्लास्ट है वो क्या करता है, बोन टिश्यू को या हड्डी के ऊतकों को ब्रेक करता है, तब जाके आपका कैल्शियम ब्लड स्ट्रीम में एंटर करता है या आपका रक्त में जो है, रक्त में प्रवेश करता है, ठीक है। क्या करता है, रक्त में प्रवेश करता है, ठीक है। कब, जब आपका ओस्टियोक्लास्ट बो ओस्टियोक्लास्ट क्या करता है, बोन टिश्यू को तोड़ता है या ब्रेक करता है, तब जाके कैल्शियम आपका ब्लड स्ट्रीम या रक्त में एंटर कर जाता है, ठीक है। तो ये तो थी कहानी आपकी थायराइड की, ठीक है।
थायराइड के बारे में हमने जाना कि थायराइड की रचना क्या है और इससे निकलने वाले हार्मोन्स क्या हैं, उनको हमने पढ़ा था। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बन रही है हमारे साथ। Thanks for watching and share the video. और अगर आप चैनल पर नए हैं या पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, ठीक है।